Bismillahirrahmanirrahim. This is AMNA and today we will discuss about Shanghai Cooperation Organization जिसे S C O भी कहते हैं। Inter governmental mutual security organisation, ठीक है, ये S C O बेसिकली क्या है? ये एक inter governmental mutual security organisation है। देन इम्पोर्टेंट रीजनल अलायंस भी इसे कहा जा सकता है और इसके अलावा a political, economic and security organisation भी इसे कहा जाता है, या फिर आप कह सकते हो कि पॉलिटिकल, इकोनॉमिक या फिर सिक्योरिटी अलायंस है ये एक, ठीक है। इसमें क्या-क्या चीज़ें देखी जाती हैं? इसमें Politics से रिलेटेड बहुत सी पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं। इसके अलावा economy में बहुत सा काम किया जाता है। इसके अलावा सिक्योरिटी को बहुत हद तक मेंटेन किया जाता है। कैसे, क्यों इस ऑर्गेनाइजेशन को सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन का नाम दिया गया है? क्योंकि it focus on regional security issues, fight against regional terrorism, ethnic separatism and religious extremism, ठीक है। तो ये जितने भी मैटर्स हैं इन सबको ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये सॉर्ट आउट करती है। यहाँ पर एक क्वेश्चन ये है कि अगर ये ऑर्गेनाइजेशन इतनी कामयाब है, इतनी सक्सेसफुल सक्सेसफुल है, ये सारा काम करते तो फिर क्यों टेररिज्म होता है? देखिए कहीं ना कहीं कुछ चीज़ तो होती है, ठीक है, जहाँ अच्छाई है वहाँ बुराई तो होनी ही होनी है। देन उसके बाद है जी, इसको इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन या इकोनॉमिक अलायंस क्यों कहा जाता है? Regional economic initiative, for example CPEC and Russia led Eurasia economic union, ठीक है। अच्छा, ये ना विन विन स्ट्रेटजी को अडॉप्ट किया हुआ है इस ऑर्गेनाइजेशन ने, मतलब कि इनका ये एक पर्सपेक्टिव है कि अगर एक स्टेट को फ़ायदा हो रहा है तो दूसरे को भी फ़ायदा हो। So this is win win strategy. जैसे कि आप वन रोड वन बेल्ट जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है, सी पैक जो चाइना ने पाकिस्तान के साथ किया हुआ है, इसकी भी विन विन स्ट्रेटजी ही है, ठीक है। इसके अलावा रशिया का बताया हुआ है कि रशिया ने भी बहुत से इकोनॉमिक यूनियन किए हुए हैं, ठीक है, ख़ुद भी वो फ़ायदा लेता है और दूसरों को भी फ़ायदा देता है। पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन इसको क्यों कहा जाता है? क्योंकि Politics से रिलेटेड बहुत से इश्यूज़ को भी रिजॉल्व किया जाता है इस ऑर्गेनाइजेशन में। उसके बाद है जी G D P fifteen trillion dollars. अगर हम देखें तो जितनी भी मेंबर्स स्टेट हैं इस ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है, उन सब की G D P fifteen trillion dollars है, मतलब ये बड़ी कोई स्ट्रॉन्ग किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है। अभी मैं आप लोगों को आगे बताती हूँ कि कौन-कौन से जो मेंबर्स हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के, वो हम आगे पढ़ते हैं और देन आप लोगों को ईजिली आइडिया हो जाएगा कि ये मतलब कि फिफ्टीन ट्रिलियन डॉलर्स की जो gdp है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा है।
देन उसके बाद चाइना जो सा है वो इस ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है। डिटेल में मेंबर्स अभी हम पढ़ते हैं, सिर्फ इतना अंडरस्टैंड करें कि चाइना मेंबर है, ठीक है, and China is an emerging economy, ठीक है, but it is it is short of energy, ठीक है। इमर्जिंग economy चाइना तो है, ठीक है, बट उसके पास एनर्जी की फैसिलिटी इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है। तो इस ऑर्गेनाइजेशन में उसका एक मेन पर्पस ये भी है कि वो दूसरे मुल्क से अपनी जो एनर्जी नीड है उनको पूरा कर सके। फिर इसके अलावा इंडिया, ठीक है, इंडिया जो है वो भी एक इमर्जिंग economy है, तो इंडिया वो एनर्जी इंपोर्टिंग कंट्री है, ठीक है, मतलब कि इस ऑर्गेनाइजेशन में जो स्टेट्स जिनके पास ऑयल है, गैस है, ठीक है, इंडिया उनसे क्या करता है, एनर्जी परचेज करता है, ठीक है, ऑयल वगैरह एक्सेट्रा। फिर रशिया जो सा है, ठीक है, रशिया जो सा इसके पास सरप्लस एनर्जी है, बहुत ज़्यादा एनर्जी है, ऑयल है, गैस है, ठीक है। तो ये जो चाइना है, ये जो इंडिया है, इसके अलावा जो दूसरे स्टेट्स हैं, ठीक है, वो मतलब इस तरह एक दूसरे से बेनिफिट लेते हैं। अब हम पाकिस्तान की बात कर लेते हैं। पाकिस्तान के पास एज सच एनर्जी तो नहीं है, बट पाकिस्तान की जो जियो स्ट्रेटेजिकल लोकेशन है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के पास ग्वादर पोर्ट है, ठीक है, that is gemstone in the crown of CPEC. इसलिए जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन की वजह से पाकिस्तान को बड़ी इंपॉर्टेंस दी जाती है और उसको इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बनने दिया गया, क्योंकि ग्वादर के थ्रू अरेबियन सी, ठीक है, और उसके बाद जो ट्रेड है, ठीक है, वो बड़ी इजीली चाइना जो है वो कर सकता है, ठीक है जी। तो ये आपको एक इंट्रोडक्शन था कि बेसिकली ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या ऑर्गेनाइजेशन है। आगे बढ़ने से पहले मैं सबसे पहले आप लोगों को मैप पे लेके चलती हूँ। हम मैप देखते हैं कि कौन कौन सी स्टेट्स जो सी हैं वो इसमें प्रेजेंट हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन में ये जो S C O organisation है इसमें बेसिकली रशिया है, रशिया है, चाइना है, कज़ाकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, पाकिस्तान है, इंडिया है, तुर्क और इसके अलावा ताजिकिस्तान है, ठीक है, और यहाँ पे भी एक स्टेट है। तो ये सारे देखिए जो स्टेट्स हैं मैंने आपको दिखा दिए एक मैप में कि जो करीब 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 स्टेट्स हैं ये सारे के सारे आपके S C O का हिस्सा हैं, ठीक है। Alright, this slide is very important. इसमें हम लोग ये अंडरस्टैंड करेंगे कि ये ऑर्गेनाइजेशन कब बनी, ठीक है, और कौन-कौन से इसके मेंबर्स स्टेट हैं। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन थी S C O is the continuation of Shanghai five founded in 1996, ठीक है। बेसिकली बिल्कुल स्टार्ट में 1996 में इसमें पांच मेंबर्स थे, जिस वजह से shanghai फाइव का नाम इसको दिया गया, ठीक है। वो पांच मेंबर्स कौन कौन से थे? चाइना, रशिया, कज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान और इसके अलावा ताजिकिस्तान, ठीक है। ये पांच स्टेट्स थी 1996। इन पांचों ने मिलकर क्या डिसाइड किया कि हम एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, ठीक है, 1996 में। उसके बाद अनाउंस ऑन 15 जून 2001, ठीक है, फाइनली इसको अनाउंस कर दिया गया 2001।
में और उसके बाद came into force on nine September two thousand three, दो हज़ार तीन में फाइनली ये ऑर्गेनाइजेशन की इसने एक शक्ल इख्तियार कर ली, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस टाइम Shanghai कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के एट मेंबर्स हैं, ठीक है, पांच वही जो बिल्कुल स्टार्ट से हैं, और इसके अलावा दो हज़ार एक में उज़्बेकिस्तान ने इसमें आ, इसका आ, इसकी मेंबरशिप ली, ठीक है, और इसके अलावा दो हज़ार सत्रह में पाकिस्तान ने और दो हज़ार सत्रह में ही इंडिया ने, ठीक है। आ, तो इस टाइम S C O के कितने मेंबर्स हैं जी? S C O के आठ मेंबर्स हैं और यही मैंने आपको अभी मैप में भी दिखाया है, ठीक है। अगर मैं काउंट करूं तो कितने मेंबर्स हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, ठीक है। ये आठ मेंबर्स जो से हैं ये S C O के इस टाइम मेंबर्स हैं, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान, ठीक है, इन्होंने टू थाउजेंड सेवनटीन मतलब कि लेट ज्वाइन किया, ठीक है। क्यों? क्योंकि चाइना ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया था इंडिया और पाकिस्तान की इसमें मेंबरशिप को, ठीक है, क्योंकि इन चाइना को ऐसा लगता था कि अगर नई स्टेट्स इसमें आएंगी, ठीक है, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। और चाइना का एक कंसर्न पाकिस्तान में ये भी था कि उसका जो कंसर्न है वो ग्वादर पोर्ट में बहुत ज़्यादा है, ग्वादर पोर्ट की अपग्रेडेशन में, ठीक है जी। तो नेक्स्ट, अच्छा, मेंबर्स ऑफ S C O, इनको बहुत डिटेल में देखते हैं, ठीक है। एट मेंबर्स जो उनसे परमानेंट जो मेंबर्स हैं मैं आपको बता चुकी हूँ। इसके अलावा तीन तरह के मेंबर्स S C O में शामिल हैं। अगर हम देखें तो सबसे पहले एट परमानेंट मेंबर्स जो मैं आप लोगों को अभी बता चुकी हूँ, Russia, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Pakistan, India, ठीक है, ये आठ मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। इसके अलावा चार ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं, ठीक है। ऑब्जर्वर स्टेट्स वो होती हैं जिनका बहुत दिल कर रहा होता है कि हमें भी काश इस ऑर्गेनाइजेशन की मेंबरशिप मिल जाए, ठीक है, परमानेंट मेंबरशिप मिल जाए, ठीक है। तो वो कौन सी हैं जी? वो चार हैं। कौन कौन सी? अफ़गानिस्तान, ईरान, बेलारूस और इसके अलावा मंगोलिया, ठीक है। ये चार हैं जो इस टाइम ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं S C O की। क्योंकि क्यों ये चाहती हैं S C O ज्वाइन करें? क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये फिफ्टीन ट्रिलियन डॉलर की gdp है, ठीक है। बहुत बड़े बड़े स्टेट्स इसमें शामिल हैं, चाइना है, इसके अलावा इंडिया है, इसके अलावा पाकिस्तान डेफिनेटली, और इसके अलावा रशिया, ठीक है। सेंट्रल एशियन जो स्टेट्स हैं एज सच वो इतने टॉप पर नहीं है, ठीक है, बट उनके पास एनर्जी रिसोर्सेज हैं, ठीक है, तो उनसे बेनिफिट लिया जा सकता है। फिर सिक्स डायलॉग्स पार्टनर्स भी हैं S C O ऑर्गेनाइजेशंस के, ठीक है। अब डायलॉग्स पार्टनर्स जो उनसे ये कौन कौन से हैं? ये जी अर्मीनिया, अज़रबैजान, कंबोडिया, नेपाल, श्रीलंका और टर्की, ठीक है। ये सिक्स क्या हैं जी?
सिक्स डायलॉग पार्टनर्स हैं। इसके अलावा 2021 में accession process of Iran to S C O as a full member, ठीक है, 2021 में ये, ये मतलब कि डिसाइड किया गया कि जो ईरान है, ठीक है, उसको भी फुल मेंबरशिप दे दी जाए, ठीक है। और इसके अलावा मज़ीद 2021 में ये डिसाइड हुआ कि कतर को, इजिप्ट को और सऊदी अरेबिया को भी डायलॉग मेंबर या डायलॉग पार्टनर के तौर पर इस S C O में शामिल कर लिया जाए। Alright, now this slide is very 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 much important क्योंकि इसमें हम एक नया पर्सपेक्टिव अंडरस्टैंड करने लगे हैं और वो पर्सपेक्टिव ये है कि कंसीडर किया जाता है कि ये ये जो S C O है ये basically alliance of the east है, ठीक है, और ये जो नेटो है this is the alliance of the west, ठीक है। और ये भी समझा जाता है कि ये बेसिकली एंटी नेटो है या मतलब कि ये यूएस के अगेंस्ट है, but in real it's not, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बट कुछ चीज़ें हैं जो नज़र आ रही हैं। मतलब क्यों चाइना और रशिया को ऐसा लगा कि उनको इस तरह की एक अलायंस बनानी चाहिए, रीज़न क्या है भाई? देखिए, आपको एक कोल्ड वॉर तो याद है ना, ठीक है, अगर नहीं याद तो मेरे चैनल पे कोल्ड वॉर की वीडियो है, इसको लाजमी देख लें क्योंकि हम लोग बहुत सी जगह पर कोल्ड वॉर को डिस्कस करेंगे। तो कोल्ड वॉर में क्या था, बेसिकली दो सुपर पावर्स थी, एक रशिया और दूसरा यूएसए, ठीक है। दोनों ने अपनी अपनी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई हुई थी। With the passage of time जो रशिया की ऑर्गेनाइजेशन थी सोवियत यूनियन, वो टूट गई और ये जो उज़्बेकिस्तान, ठीक है, और ये जितने भी स्टेट्स हैं सेंट्रल एशिया के, ये सारे सोवियत यूनियन का हिस्सा हुआ करते थे, ठीक है, लेकिन अब ये आज़ाद हैं, ठीक है, सोवरेन स्टेट्स हैं। और इसके अलावा नेटो, ठीक है, नेटो जो सी है, ठीक है, वो अभी भी एग्जिस्ट करती है और इवन कि वो एक्सपेंड करती जा रही है, ठीक है। ये चीज़ ना ही रशिया को एक्सेप्टेबल है और ना ही चाइना को एक्सेप्टेबल है। चाइना को क्यों नहीं एक्सेप्टेबल है? क्योंकि अभी हम यहाँ देखते हैं जी, आ, ये यहाँ से दोबारा एक दफ़ा देख लेते हैं। यस, ये जो अलायंस है बेसिकली S C O की, this is actually sensitivity with west, ठीक है। सेंसिटिविटी विद वेस्ट कैसे है? क्योंकि मैंने भी आप लोगों को कोल्ड वॉर का थोड़ा सा इंसिडेंट समझाने की कोशिश की है कि मतलब सो, सोवियत यूनियन की जो पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशन थी वो ब्रेक हो गई थी, बट नेटो स्टिल एक्सपेंड करता जा रहा है, अबॉलिशिंग नहीं हुई उसमें। नेटो एक्सपेंडिंग फॉरवर्ड्स ईस्ट, ठीक है, ये जो ईस्ट की तरफ एक्सपेंशन हो रही है ना, ठीक है, ये रशिया को बिल्कुल भी पसंद नहीं है नेटो की। NATO containment policy with China, ठीक है, वो आपको पता है कि चाइना एक इमर्जिंग economy है और ये चीज़ यूएस को नहीं पसंद है, ठीक है, सो दैट्स वाई उन्होंने एक कंटेनमेंट पॉलिसी बनाई है चाइना के लिए। तो चाइना को भी लगा कि उनको ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनानी चाहिए जो किसी किस्म का थ्रेट क्रिएट कर सके, किसके लिए, यूएस के लिए। देन है जी Sensitivity and political insecurity for Russia, ठीक है। ये जो नेटो एक्सपेंशन होती जा रही थी ये बेसिकली रशिया की सेंसिटिविटी एंड पॉलिटिकल इनसिक्योरिटी बढ़ाती जा रही थी, इसीलिए रशिया का जहन था कि हम भी इस तरह की एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएं, ठीक है। तो S C O तो बन गई। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि इस ऑर्गेनाइजेशन में कौन कौन से स्टेट्स किस किस साइड से एंटर हुई हैं। तो अगर आप लोग देखो, ठीक है, तो पाकिस्तान और इंडिया, ठीक है, ये साउथ एशिया में आ, में है, ठीक है। इसके अलावा चाइना ये कहाँ है जी, ईस्ट एशिया में, ठीक। इसके अलावा ये जितनी भी स्टेट्स हैं ये सारी, ठीक है, ये सारी आपकी सेंट्रल एशिया की हैं। देन रशिया आ जाएगा, ये सारा Eastern Europe and northern northern मतलब के, ठीक है जी। तो ये थोड़ा सा पर्सपेक्टिव था जो मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। अब आगे चलते हैं। Purpose of S C O, S C O का पर्पस क्या है? Strengthen and safeguard regional security and to promote the common development of the member state. इसके अलावा अचीवमेंट्स ऑफ S C O, S C O की क्या क्या अचीवमेंट्स हैं? Number one, S C O has reached out to not only other countries but also to other multilateral organizations, ठीक है। uh, इसका ना ना कि दूसरी स्टेट्स इसका हिस्सा बनना चाहती हैं, ये इसकी अचीवमेंट है, बल्कि बहुत से दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस भी uh, इसके साथ मिलकर काम करना चाहती हैं, ठीक है, जैसे कि आसियन, ठीक है, बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं दोनों के। देन उसके बाद है UN granted UN granted it observer status to the General Assembly in 2004, ठीक है। इसके अलावा S C O को यूनाइटेड नेशन ने ऑब्जर्वर स्टेटस ग्रांट कर दिया 2004 में, ठीक है। A number of events and agreements in 2006 and 2007 indicate a cautious development of S C O toward a full-grown security organizations. इसके अलावा 2006-2007 में S C O ने इतने एग्रीमेंट्स किए हैं और बहुत से एग्रीमेंट्स को पूरा भी किया। ये बेसिकली इसके अचीवमेंट्स हैं सारी की सारी। देन उसके बाद हम बात करते हैं जी, in July 2007 S C O Energy Club was established with which S C O may aim for a common energy approach, also strengthen energy security, ठीक है। uh, मतलब एनर्जी सिक्योरिटी को भी मेंटेन किया जाएगा और एनर्जी अप्रोच को भी मेंटेन किया जाएगा। Provide a S C O provide a cooperative forum of consultation which has allowed both smaller and bigger members to balance their national interest and power in geographic area. अब आपको पता है कि भाई इसमें बड़ी स्ट्रॉन्ग पावर्स नहीं है इस ऑर्गेनाइजेशन में। इसके अलावा जो सेंट्रल एरियाज, सेंट्रल एशिया वाली जो कंट्रीज़ हैं, ठीक है, वो वीक है, बट इंस्टेड ऑफ दैट ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे सबको इक्वल, मतलब कि कोऑपरेटिव फोरम है ये, ठीक है, छोटा बड़ा इसमें काउंट नहीं किया जाता, ठीक है। कोशिश की जाती है कि सबके डिस्प्यूट्स को एक्नॉलेज किया जाए, ठीक है। ये एक ऐसा फोरम है, इसने बहुत सी आ, मतलब कि डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व किया है, ठीक है। और इस ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू पाकिस्तान और इंडिया के इश्यूज़ को भी रिजॉल्व किया जा सकता है, बट वी नीड डिप्लोमेसी, ठीक है। हमें इस तरह की टर्म्स चाहिए कि हम अपनी बात मनवा सकें। So this is all about S C O. If you have any question, do write your questions in comment section below and hit the like and subscribe button if you haven't yet. मिलते हैं जी नेक्स्ट हॉट इशू के साथ। अंटिल देन मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून्ड एंड अल्लाह हाफिज़।